हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आप SSB, SSC, cgl या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। दोस्तों आज हमने इसमें culture of Jammu and Kashmir पर वीडियो बनाई है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन भी प्रेस करें नए आने वाले वीडियोस के लिए। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की video. Name the festival in which people show local handicrafts, cuisines and culture. आपको बताना है उस फेस्टिवल का नाम जिसमें लोग यहाँ की हाथ की बनी हुई चीज़ें, यहाँ के पकवान और यहाँ का कल्चर शो करते हैं। ऑप्शन है आपके पास Shikara festival, Gurez festival, Shivalik festival या फिर प्रतिभा फेस्टिवल। कोशिश करें आंसर देने की अगर आपको आंसर पता है। जम्मू एंड कश्मीर में मनाया जाता है ये फेस्टिवल। तो इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is Gurez festival. Next important question, Jiri Mela is annual fair which is held every year in the month of October November in which district. आपको बताना है जिरी मेला हर साल मनाया जाता है अक्टूबर नवंबर के महीने में। आपको बताना है जिरी मेला किस डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास उधमपुर, जम्मू, पुंछ या फिर रामबन। अगर आपको आंसर पता है तो आंसर देने की कोशिश करें। किस डिस्ट्रिक्ट में मनाया जाता है जीरी मेला? ट्राई करें आंसर देने की। इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is Jammu. Jammu में मनाया जाता है जेरी मेला। और जेरी मेला ये भी आप याद रखें, जेरी मेला बाबा जित्तू, बाबा जित्तू की याद में मनाया जाता है। बाबा जित्तू एक किसान रहे हैं और उन्होंने अपनी पूरी उम्र किसानों के हक के लिए आ, मतलब स्पेंड की ताकि उनको अपने हक मिलें। और बाबा जित्तू पैदा हुए हैं जम्मू के एक गांव में जिसका नाम है Asgar Jittu. Which of the following festivals marks the wedding celebration of Lord Shiva and goddess Parvati? आपको बताना है लॉर्ड शिवा और गॉडेस पार्वती की शादी पर इनमें से कौन सा मेला मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास जीरी मेला, परुमंडल मेला, खीर भवानी या फिर त्यौहार। अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए। जीरी मेला तो अभी हमने पिछले क्वेश्चन में डिस्कस किया, तो कोशिश करें आंसर देने की। इसका जो सही आंसर है वो है परुमंडल मेला। तो लॉर्ड शिवा और गॉडेस पार्वती की शादी की सेलिब्रेशन पर मनाया जाता है परुमंडल मेला।
Which of the following festival is celebrated by the people of Jammu and Kashmir after the end of fasting month of Ramzan? आपको बताना है रमज़ान के रोज़े ख़त्म होने पर जम्मू एंड कश्मीर के लोग इनमें से कौन सा त्यौहार मनाते हैं। ऑप्शन है आपके पास ईद उल फित्र, ईद उल ज़ुहा, लोसार या इनमें से कोई भी नहीं। अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए। वैसे जो भी मुस्लिम हैं उनको सभी को तो पता ही होगा, ये पूरी दुनिया में मनाया जाता है, लेकिन जो नॉन मुस्लिम है उनको थोड़ा सा यहाँ पर कन्फ्यूजन होगा। तो इसका जो सही आंसर है, रमज़ान के रोज़े ख़त्म होने पर सभी मुसलमान, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर के हो या दुनिया में कहीं पर भी वो रहते हैं, तो रमज़ान के रोज़े ख़त्म होने पर वो मनाते हैं ईद उल फित्र। Which of the following folk dances is performed during Eid and Ramzan? आपको बताना है कश्मीर का एक फेमस फोक डांस है जो यूजुअली औरतें करती हैं खुशियों के मौके पर, ख़ास करके जब ईद हो या रमज़ान के डेज़ हों तो खुशी के मौके पर ये फोक डांस किया जाता है। आपको बताना है वो कौन सा डांस है। ऑप्शन है आपके पास कुद, रुफ, छम या फिर जोबरो। अगर आपको पता है आंसर तो आंसर लिखिए कमेंट में। Famous folk dance performing during Eid और रमज़ान, ट्राई करें आंसर देने की। तो इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is Rouf. Rouf एक तरह का डांस होता है, ये ज़्यादातर फुट फुट से रिलेटेड है या फुट वर्क डांस है। The Sufiana Kalam came to Jammu and Kashmir from which country? आपको बताना है किस कंट्री, किस मुल्क से सूफियाना कलाम कश्मीर में आया। ऑप्शन है आपके पास ईरान, इराक, पर्शिया या फिर पाकिस्तान। अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए किस मुल्क से सूफियाना कलाम जम्मू एंड कश्मीर आया। इसका जो सही आंसर है वो है part A, that is Iran. Iran से सूफियाना कलाम जम्मू एंड कश्मीर में आया। दोस्तों जब हम पर्शिया की बात करते हैं तो पर्शिया भी ईरान का ही नाम है, लेकिन ये एंशंट नेम है, तो ये याद रखें ancient name of Iran is Persia. और जो आज का जो पर्शिया है उसको हम आज मॉडर्न ईरान बोलते हैं।
Which song is very famous among the farmers of Kashmir region? आपको बताना है इनमें से कौन सा ऐसा गाना है जो कश्मीरी फार्मर्स किसान किसानों में बहुत फेमस यानी मशहूर है। आपके ऑप्शन है आपके पास नंद बर्थ, कुद, जगराना या फिर दिल आशकाना। अगर आपको आंसर पता है तो आंसर लिख लीजिए कमेंट सेक्शन में। Famous song in Kashmiri farmers, तो इसका जो सही आंसर है वो है Nand Birth. In the year 2016 government of Jammu and Kashmir started which festival? आपको बताना है 2016 में जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने इनमें से कौन सा फेस्टिवल स्टार्ट किया। ऑप्शन है आपके पास Gurez festival, Shikara festival, saffron festival या इनमें से कोई भी नहीं। अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए आंसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is Shikara festival. ये 2016 में जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया, जिसका एम था टूरिज्म को प्रमोट करना जम्मू एंड कश्मीर में। Next question, which festival is celebrated in Pampore town of Jammu and Kashmir? Jammu and Kashmir के पा, पाम्पोर टाउन में इनमें से कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके पास saffron festival, Losar festival, Tihar festival या इनमें से कोई भी नहीं। अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए। तो इसका जो सही आंसर है वो है part A, that is saffron festival. याद रखें सैफरॉन फेस्टिवल हर साल अक्टूबर के महीने में मनाया जाता है पाम्पोर में। Which of the following fair is celebrated twice in a year in March और अप्रैल एंड सितंबर और अक्टूबर? आपको बताना है ये इनमें से कौन सा वो फेस्टिवल है जो साल में दो बार मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास बहु मेला, तिहार मेला, जीरी मेला या इनमें से कोई भी नहीं। अगर आपको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए आंसर। तो इसका जो सही आंसर है वो है part A, that is Bahu Mela. ये साल में दो बार मनाया जाता है और इसको मनाया जाता है बवे वाली माता टेम्पल में और बवे वाली माता टेम्पल ये बहु फोर्ट में है, ये याद रखें। तो ये कहाँ पर है? ये बहु फोर्ट में है ये टेम्पल और वहीं पर इसको मनाया जाता है।
Next question, Chhajja dance. Chhajja dance is performed in which festival of Jammu and Kashmir? आपको बताना है छज्जा डांस एक तरह का डांस है, आपको बताना है ये किस फेस्टिवल में किया जाता है। ऑप्शन है आपके पास दिवाली, होली, लोहड़ी या फिर ईद। अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख लीजिए कि छज्जा डांस किस फेस्टिवल पर किया जाता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट सी, दैट इज इसको किया जाता है लोहड़ी पर और इसको जम्मू डिवीज़न में किया जाता है। दोस्तों आई होप कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। आपकी लाइक और शेयर से हमें मोटिवेशन मिलती है नए वीडियोस बनाने के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में कल, तब तक के लिए टेक केयर।